हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। UPSSSC सीधी भर्ती 2023। दोस्तों, UPSSSC की तरफ से 2693 पदों पर मुख्य सेविका की 2022 में भर्ती निकाली गई थी। दोस्तों, इसकी जो लास्ट डेट रखी गई थी 24 अगस्त रखी गई थी। 24 अगस्त 2022 इसकी लास्ट डेट थी। दोस्तों, अब जो है यहाँ पे एक साल बाद जो है एग्जाम डेट इसका डिक्लेयर किया गया है। बिल्कुल ऑफिशियल एग्जाम डेट आ चुका है और आपका एग्जाम जो है 24 सितंबर 2023 को होने वाला है। तो एग्जाम डेट आ चुका है, सिलेबस देख लो। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे मुख्य सेविका का official full syllabus. Full syllabus इस वीडियो में देखेंगे और निगेटिव मार्किंग के बारे में जानकारी देंगे। टोटल कितने क्वेश्चन होंगे, टोटल कितना टाइम मिलेगा, निगेटिव मार्किंग कितने का है, इसकी भी जानकारी यहाँ पे देने वाले हैं और टॉपिक वाइज जो है सिलेबस की जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो 24 अगस्त जो है, 24 अगस्त 2022 इसकी लास्ट डेट थी और 31 अगस्त को आप लोगों का 31 अगस्त 2022 को आपका फुल सिलेबस जो है जारी किया गया था। तो ये Official Syllabus की जानकारी बिल्कुल हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो अभी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेकर आ चुका हूं। और आप लोग अगर तैयारी करने वाले हो तो नर्सिंग इंडिया को सब्सक्राइब कर लेना, बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आपकी तैयारी कराई जाएगी, क्योंकि अब जो है आपके पास बहुत ही कम समय बचा है। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हो 31 अगस्त 2022 को आपका फुल सिलेबस जारी किया गया है और ये 2 पेज का आपका सिलेबस जारी किया गया है, जिसमें आप लोग देखिए उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, पिकअप भवन, तृतीय तल, गोमती नगर, लखनऊ, संख्या 316 और यहाँ पे लखनऊ देख सकते हैं, दिनांक 31 अगस्त 2022, आवश्यक सूचना। अब यहाँ पे बताया जा रहा है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ द्वारा प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 के अंतर्गत मुख्य सेविका पद की मुख्य परीक्षा जो है 24 सितंबर को होने वाला है, जिसके लिए आप लोगों का फुल Official Syllabus जारी किया गया है। और यहाँ पे आप लोग देखोगे तो मुख्य सेविका के रिक्त पदों पर चयन हेतु लिखित परीक्षा की परीक्षा योजना और पाठ्यक्रम। तो पाठ्यक्रम में लिखित परीक्षा एक पाली की होगी। साफ-साफ यहाँ पे बताया गया कि आपकी जो है जो एग्ज़ाम होगा एक ही पाली में होगा। तो 24 सितंबर को आपका एक ही शिफ्ट में, यानी कि पहले ही पाली में आपका एग्ज़ाम होगा, एक से अधिक पाली में आपका एग्ज़ाम नहीं होगा, बस एक पाली में जो है एग्ज़ाम होगा। और लगभग 47,000 जो बच्चे हैं एग्ज़ाम यहाँ पे देने वाले हैं, इतने बच्चों को शॉर्टलिस्ट किया गया है।
इसमें तो अगर हम बात करते हैं टोटल सौ क्वेश्चन है, एक सौ बीस मिनट का समय मिलने वाला है और सौ नंबर का होगा, यानी कि एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का है और वन बाई फोर का निगेटिव मार्किंग है। चार क्वेश्चन गलत करोगे तो आपके एक नंबर कट जाएंगे, यानी कि वन बाई फोर का निगेटिव मार्किंग है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कुल संख्या सौ तथा समय अवधि दो घंटा या एक सौ बीस मिनट होगी। परीक्षा के प्रश्न वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पी प्रकार के होंगे। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा। लिखित परीक्षा हेतु ऋणात्मक अंक यानी कि नेगेटिव मार्किंग दिए जाएंगे, जो प्रत्येक गलत उत्तर पर उस प्रश्न के पूर्णांक का वन बाई फोर अर्थात पच्चीस प्रतिशत अंक यहाँ पे कट होंगे। तो वन बाई फोर का नेगेटिव मार्किंग है और सौ क्वेश्चन रहेंगे, सौ नंबर का रहेगा, एक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा। बाकी परीक्षा योजना यहाँ पे दिया गया है। विषय जो है विषयगत ज्ञान है और प्रश्नों की संख्या सौ है, निर्धारित कुल अंक सौ रहेंगे। समय अवधि दो घंटा या एक सौ बीस मिनट का समय मिलने वाला है। नीचे आओगे तो पाठ्यक्रम के बारे में बताया गया है कि आपके कौन कौन से सब्जेक्ट हैं, कौन कौन से टॉपिक हैं जिससे क्वेश्चन आएंगे। तो नंबर वन, मुख्य सेविका की भूमिका और जिम्मेदारियां से क्वेश्चन आएंगे। विवाह, परिवार, जाति, लिंग की असमानता, धर्म और भाषाएं से क्वेश्चन आएंगे। नंबर थर्ड, सामाजिक समस्याएं और विशेष रूप से बच्चों और महिलाओं से संबंधित मुद्दे से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नंबर फोर, जनसंख्या विस्फोट, जनसंख्या वृद्धि और नियंत्रण से दोस्तों क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एंड नंबर फाइव है गरीबी, दहेज, घरेलू हिंसा, तलाक, अंतर और अंतर पीढ़ी संघर्ष, जातिवाद से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एंड नंबर सिक्स है सामाजिक परिवर्तन, सामाजिक नियंत्रण से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नंबर सेवन है ऊर्जा बेसल उपापचय से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एंड नंबर एट है संतुलित आहार, भोजन का कैलोरी मान और वजन प्रबंधन से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। नंबर नाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे और हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। भोजन के आवश्यक घटक, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन, खनिज, पानी, उनके सोर्स आपको पढ़ लेना है, यानी कि उनके स्रोत पढ़ने हैं, कार्य, आवश्यकताएं, कमी से होने वाले रोग, ये आपको पढ़ लेना है। और नंबर टेन, गर्भधारण और गर्भावस्था की जटिलताओं के संकेत, प्रसव, गर्भधारण के दौरान पुष्टाहार की आवश्यकता, जन्म के चरण, प्रसव के प्रकार, महिला स्वास्थ्य एवं गर्भपात। तो इससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएंगे ना। नंबर इलेवन, वृद्धि एवं विकास, इसमें आपको पढ़ना है शारीरिक विकास, मोटर विकास, भावनात्मक विकास, भाषा विकास, सामाजिक विकास, संज्ञानात्मक विकास। नंबर बारह है नवजात की देखभाल, स्तनपान के तरीके, कुपोषण एवं पूरक पोषण, ये आपको पढ़ना है। नंबर थर्टीन है जीवन चक्र के दौरान पोषण, शैशवावस्था, शैशवावस्था, बचपन, किशोरावस्था, भारत में शिशु मृत्यु दर एवं मातृ मृत्यु दर। नंबर फोर्टीन, खाना पकाने के दौरान पोषक तत्वों का संरक्षण, खाद्य पदार्थों के अंकुरण, किण्वन, खाद्य तालमेल के पोषण मूल्य को बढ़ाने के पारंपरिक तरीके।
नंबर फिफ्टीन है बाल विकास के चरण और विकास को प्रभावित करने वाले कारक। तो ये जो है टॉपिक है जिससे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। नंबर फिफ्टीन बाल विकास के चरण और विकास को प्रभावित करने वाले कारक। नंबर सिक्सटीन है प्रतिरक्षा। प्रतिरक्षा में आपको पढ़ना है प्रतिरक्षण के प्रकार और अनुसूची। इसके बाद नंबर सेवनटीन है रोग। रोग में आपको क्या क्या पढ़ना है तो बुखार, डिप्थीरिया, काली खांसी, टेटनस, पोलियोमाइलाइटिस या पोलियोमाइलाइटिस या खसरा, तपेदिक, chicken pox, hepatitis, malaria, dengue, typhoid, दस्त, कृमि संक्रमण, एनीमिया, कारण, लक्षण और इलाज। और पोलियोमाइलाइटिस ये नोट कर लेना, ये भी इंपॉर्टेंट है। नंबर एटीन दोस्तों परामर्श, इसका अर्थ, परामर्श में आपको क्या पढ़ना है, परामर्श का अर्थ क्या होता पढ़ना है, इसकी आवश्यकता क्या होगी, इसकी तकनीकी कौन कौन से हैं और प्रभावी संचार और इसके कौशल, ये आपको पढ़ना है। नंबर नाइनटीन है स्वास्थ्य एजेंसियां। नंबर नाइनटीन जो स्वास्थ्य एजेंसियां हैं इससे बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन पूछाएंगे। इसमें डब्ल्यू एच ओ के बारे में पढ़ना है, यूनिसेफ के बारे में पढ़ना है, U N F P A से पढ़ना है, U N D P A पढ़ लेना है, रेड क्रॉस पढ़ना है, Indian council for child welfare, family planning association of India, इसके बारे में पढ़ लेना है। और लास्ट में नंबर ट्वेंटी सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम, इसमें आपको जन्म से पूर्व, जन्म के पश्चात टीकाकरण के बारे में पढ़ लेना है। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त सिलेबस थे, काफ़ी अच्छे से सिलेबस इन्होंने डिज़ाइन किया है। इसमें जीके नहीं पूछे जाएगा, ना ही आपके हिंदी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ना ही आपके मैथ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ना ही आपके इंग्लिश से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जो आपका मेन टॉपिक है, जो आपका टेक्निकल टॉपिक है, जैसे मुख्य सेविका आपका पद है, तो मुख्य सेविका से रिलेटेड जो ही क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे। तो ट्वेंटी टॉपिक है या ट्वेंटी सब्जेक्ट है जिससे ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे। तो ये आप लोग देख सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट सिलेबस है और अच्छा सिलेबस है, आप लोग अच्छे से तैयारी करिए। ट्वेंटी फोर सितंबर को आपका एग्जाम होने वाला है। बाकी सिलेबस इंग्लिश में भी दिया गया है, इंग्लिश में टॉपिक है, इसे आप लोग रीड कर लीजिए। धन्यवाद।